हेलो दोस्तों, welcome to the technical comrade. दोस्तों, अगर आप कोई लैपटॉप लेना चाहते हैं और आपका बजट रेंज 40,000 के आसपास आता है तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे 5 टॉप पावरफुल लैपटॉप्स के बारे में जो 40,000 की रेंज के आसपास में आता है। दोस्तों, मैं एक बात आपको क्लियर कर दूं, इन लैपटॉप्स को हमने रैंक वाइज नहीं बांटा है क्योंकि ये पांचों लैपटॉप्स अलग अलग यूजर के अकॉर्डिंग सबसे बेस्ट हैं। तो दोस्तों, हमारे लिस्ट में जो पहला लैपटॉप है वो उनके लिए है जिन्हें AMD का Ryzen series के प्रोसेसर पसंद है। उनके लिए हमने लाया है HP 15, जो कि 15.6 इंच की full HD plus anti glare display के साथ आता है। इसमें आपको बहुत ही कम बेजल्स देखने को मिल जाएंगे, जो कि आपको बहुत ही अच्छा व्यूइंग एक्सपीरियंस देगा। दोस्तों, इस लैपटॉप की सबसे अच्छी बात है इसका पावरफुल प्रोसेसर, जो कि AMD का Ryzen 5 processor के साथ आता है, जिसकी वजह से लैपटॉप को परफॉर्मेंस बहुत ही स्मूथ हो जाती है। अब आप सोच रहे होंगे कि Ryzen 5 processor Intel की प्रोसेसर के मुकाबले कैसा है, तो मैं ये आपको शॉर्ट में क्लियर कर देता हूँ कि Ryzen 5 processor Intel के i3 processor को बीट करता है और Intel के i5 processor के साथ डायरेक्टली कम्पीट करता है। सो Ryzen 5 काफ़ी दमदार प्रोसेसर है। दोस्तों, इस लैपटॉप में आपको 8 GB DDR4 RAM मिलता है, जिसे आप 16 GB तक अपग्रेड कर सकते हैं और साथ में आपको 1 TB का HDD का भी सपोर्ट मिल जाता है। इसमें आपको रेडेन का वेगा 8 का ग्राफिक्स कार्ड भी मिल जाता है। इसके साथ आपको Windows 10 home operating system plus Microsoft का भी सपोर्ट मिल जाता है। अगर बात इस लैपटॉप की वेट की करें तो ये 1.76 kg के वेट के साथ आता है। कंपनी के हिसाब से इसमें आपको 7 आवर्स तक की बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगी। अब हम बात प्राइसिंग की करें तो ये अभी आपको मिलता है 39,990 रुपीज़ में, जो कि डेफिनेटली आपके लिए वैल्यू फॉर मनी हो सकता है। दोस्तों, हमारे लिस्ट में दूसरा लैपटॉप है डेल इंस्पिरॉन 3593। यहाँ मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि डेल और HP के जो लैपटॉप्स होते हैं वो लॉन्ग टर्म यूज के लिए सबसे बेस्ट होते हैं, क्योंकि इनकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी होती है और ये कंपनीज बहुत ही अच्छी सर्विस भी प्रोवाइड कराती है और इनके पार्ट्स भी आपको बहुत इजीली मिल जाते हैं। सो अब हम बात करते हैं इस लैपटॉप की स्पेसिफिकेशन की। तो इसमें आपको मिलता है 15.6 इंच का full HD plus anti glare display, जो कि बहुत ही अच्छी डिस्प्ले है। ये लैपटॉप 10th generation i3 processor के साथ आता है, जिसके साथ आपको 4 GB DDR4 RAM plus 256 GB SSD और 1 TB का HDD मिल जाता है। 256 GB SSD होने से आपका लैपटॉप फास्ट बूटअप करता है और इससे आपका लैपटॉप बहुत ही स्मूथ रन करता है। और 1 TB HDD होने की वजह से इसमें आपकी स्टोरेज की कमी देखने को नहीं मिलेगी। इसमें आपको इंटेल का इंटीग्रेटेड ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिल जाएगा। साथ में आपको Windows 10 home plus Microsoft Office का सपोर्ट भी मिल जाता है। अगर इस लैपटॉप की वेट की बात करें तो ये 2.2 kg के वेट के साथ आता है। इसमें आपको लगभग 6 आवर की बैटरी लाइफ देखने को मिल जाएगी। अगर हम बात इसकी प्राइसिंग की करें तो ये आपको मिलता है 40,990 रुपीज़ में। और अगर ये लैपटॉप आप बिना 256 GB SSD के लेते हैं तो इसकी प्राइस होगी 36,690 रुपीज़। सो दोस्तों, मैं इन लैपटॉप्स का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप इस लैपटॉप को डायरेक्ट चेक कर सकते हैं। अब हमारे लिस्ट में तीसरा लैपटॉप है AVITA Libre, जो कि एक नया ब्रांड है। तो दोस्तों आपको डाउट होगा कि इस ब्रांड के लैपटॉप्स कैसे होंगे। तो दोस्तों यह लैपटॉप का मैंने रिव्यू देखा है जिसमें इसकी रिव्यू काफ़ी अच्छे रहे हैं। और मैं बता दूं यह ब्रांड कम प्राइस में सबसे अच्छी स्पेसिफिकेशन दे रहा है। इस ब्रांड के बारे में ज़्यादा जानने के लिए आप गूगल में चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्पेसिफिकेशन की, तो इसमें आपको 14 इंच का full HD display, backlight keyboard और फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। दोस्तों इस लैपटॉप में परफॉर्मेंस आपको बहुत तगड़ी मिलने वाली है क्योंकि इसमें आपको मिलता है 10th generation का इंटेल कोर i5 processor, जो कि एक बेहद पावरफुल प्रोसेसर है। इसमें आपको 8 GB DDR4 RAM और 512 GB SSD का सपोर्ट भी मिल जाता है। ये आता है इंटेल UHD के ग्राफिक्स कार्ड के साथ, जो कि नॉर्मली इस रेंज के सभी लैपटॉप्स में आपको मिल जाती है। यह laptop Windows 10 home operating system के साथ आता है। इस लैपटॉप की एक और खास बात है कि लैपटॉप बहुत ही थिन और लाइट वेट के साथ आता है। लैपटॉप सिर्फ 1.2 kg के वेट में आपको देखने को मिल जाएगा। अगर बात इसकी बैटरी की करें तो ये आपको 6 से 7 आवर्स की बैटरी लाइफ दे देगा। अब हम बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो ये आपको अभी मिलेगा मात्र 39,990 रुपीज में। दोस्तों इस लैपटॉप को आप इजीली कैरी कर सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी लाइट वेट है। इसमें आपको इजीली वीडियो Editing और नॉर्मल गेमिंग भी कर सकते हैं। सो अगर इस ब्रांड से आप सेटिस्फाई हैं तो आप डेफिनेटली इस लैपटॉप को बाय कर सकते हैं। दोस्तों अब हमारे लिस्ट में जो चौथा लैपटॉप है वो है आसूस का VivoBook 14। इसमें आपको 14 inch full HD plus anti glare display मिल जाता है। इसके साथ इसमें आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाएगा। यह laptop 10 generation Intel Core i3 processor के साथ आता है, जिसमें आपको 8 GB DDR4 RAM मिल जाता है, जिसे आप 12 GB तक अपग्रेड कर सकते हैं। इसमें आपको 1 TB HDD plus 128 GB SSD भी मिल जाता है। इसके अंदर आपको इंटेल UHD का ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिल जाएगा। ये laptop Windows 10 home operating system के साथ आता है। अगर बात इसकी वेट की करें तो ये 1.6 kg के लाइट वेट के साथ आता है। बात बैटरी की करें तो कंपनी का क्लेम है कि ये लगभग 6 से 7 आवर्स तक की बैटरी लाइफ इजीली दे देगा। अब बात हम इस लैपटॉप की प्राइसिंग की करें तो ये लैपटॉप आपको मिलता है 38,000 रुपये के अंदर। सो फाइनली दोस्तों अब हमारे लिस्ट में जो पांचवा और आखिरी लैपटॉप है वो है Mi Notebook 14, जो कि 14 inch full HD plus anti glare display के साथ आता है। इसमें आपको 10 generation Intel Core i5 processor देखने को मिल जाएगा, जो कि लेटेस्ट प्रोसेसर है। ये लैपटॉप 8 GB DDR4 RAM plus 256 GB SSD के साथ आता है। ज़्यादा स्टोरेज के लिए आप एक्सटर्नल हार्ड डिस्क भी लगा सकते हैं, जिससे आपको स्टोरेज की प्रॉब्लम नहीं होगी। इसमें भी आपको इंटेल UHD graphics card देखने को मिल जाएगा। यह laptop Windows 10 home operating system के साथ आता है। अगर बात लैपटॉप की वेट की करें तो ये 1.5 kg के लाइट वेट के साथ आपको मिल जाएगा। अगर हम बात इसके बैटरी लाइफ की करें तो ये लगभग 6 आवर्स से 7 आवर्स तक की बैटरी लाइफ आपको दे देगा। इस लैपटॉप में आपको फ्री वेबकैम भी मिल जाता है। अब हम बात करें इसकी प्राइसिंग की तो ये आपको मिलता है 41,990 रुपीज़ के अंदर। सो दोस्तों सभी लैपटॉप्स का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप डायरेक्ट इन प्रोडक्ट्स को चेकआउट कर सकते हैं। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट में हमें बताएं कि आप कौन सा लैपटॉप खरीदना चाहेंगे। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें और हमें सपोर्ट करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.